तो कैसे हैं सब लोग? उम्मीद कर रहा हूँ कि सब ठीक होंगे। फिर आपका भाई, आपका दोस्त हाजिर आज एक नए ब्लॉग के साथ। तो मैंने एक YouTube चैनल पर देखा था कि गोसाईगंज में वायरिंग का काम हो गया है, तो मुझसे रहा नहीं गया, तो मैंने सोचा चलो चलते हैं और देखते हैं वायरिंग का काम कहाँ और किस एरिया में हुआ है, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबरों को भी इंतज़ार होगा, हमारे व्यूवर्स को इंतज़ार होगा, मेरे चाहने वालों को भी इंतज़ार होगा। तो आप देखिए, देखिए, ये देखिए, आपको वायरिंग का काम कहाँ नज़र आ रहा जो हुआ है। किसी ने रिकॉर्ड किया था, वो बार बार वीडियो में कह रहे थे सूरज भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने रिकॉर्ड किया। कि सूरज भाई ने क्या रिकॉर्ड किया है, क्या वायरिंग का काम हुआ है गोसाईगंज में, मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा है। और अगर कल आप मेरे वीडियो पर थे, अगर आप रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि मैंने अयोध्या से लेकर गोसाईगंज तक मैंने वीडियो शूट किया था और आपने देखा कि बीच बीच में डबलिंग का काम चल रहा है, कहीं नहीं दिखा कि कहीं चल रहा है। तो ऐसा करिए कि फेक वीडियो मत बनाया करिए। हाँ, आप डबलिंग का काम बता सकते हैं कि डबलिंग का काम चल रहा है, लेकिन आपने कह दिया कि वायरिंग का काम चल रहा है, इलेक्ट्रिफिकेशन का काम चल रहा है, हमारे यहाँ चल ही नहीं रहा है। मैंने कल वीडियो बनाया था, आपने देखा था, कुछ हुआ ही नहीं है, लेकिन सिर्फ फेक वीडियो बना रहे हैं कि नहीं डबलिंग का काम हुआ, डबलिंग का काम ठीक है बताए, वायरिंग का काम हो रहा है। वायरिंग का काम कहाँ हो रहा है? वायरिंग का काम ठप्प पड़ा है हमारे यहाँ, हो नहीं रहा है, सिर्फ खंभे ला कर गिरा दिए गए हैं। ज़्यादातर हम लोग डबलिंग पर भी नहीं ध्यान दिया जा रहा है, वायरिंग का तो बात ही छोड़ दीजिए। आपको बता दूँ कि जो वायरिंग का काम है अभी तो भैया सिर्फ अकबरपुर तक ही कंप्लीट किया गया है। उसके बाद अकबरपुर से अगर आप फैज़ाबाद अयोध्या आते हैं, इसके बीच आते हैं मिल्हार घाट और भारी, तो इसके बीच आपको कोई वायरिंग का काम नहीं मिलेगा। हाँ, प्लेटफॉर्म बढ़ाया जा रहा है, प्लेटफॉर्म की पूरी अच्छी तरह निगरानी की जा रही है, उसका काम बता सकता हूँ कि हाँ हो रहा है। रही वायरिंग का काम, तो अभी वायरिंग पर उतना विशेष ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और अयोध्या में तो अभी खंभे तक नहीं गाड़े गए हैं, ना ही फैज़ाबाद में गाड़े गए हैं। तो परंपरा के हिसाब फिर हमारे चैनल पर एक क्रॉसिंग है जीरो तैंतीस जीरो आठ गंगा सतलज किसान एक्सप्रेस जो आ रही है, तो आप देख सकते हैं। जहाँ तक होगा जानकारी आप लोगों को समझ आ गई होगी, क्योंकि आपको पता है कि जो मैं दिखाता हूँ फेक नहीं, सही दिखाता हूँ, जो कोशिश कर मेरी यही रहती है। तो वायरिंग का काम अभी सही से नहीं हुआ है और डबलिंग पर उतना विशेष ध्यान दिया जा रहा है, लेकिन उतना भी अभी नहीं दिया जा रहा है। तो जहाँ तक है बस यही है। अगर चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, और हाँ ऐसे ही ढेर सारा प्यार अपने भाई को ऊपर देते रहिए कि मैं अच्छे से अच्छे आप लोगों को कंटेंट और वीडियो दे सकूँ। तो ठीक है, जय Hind and God bless you, bye.